नमस्कार मुद्न देल स्राइक्लासेज मैं स्वागत था आपका आज हम पड़ेंगे राज़स्थान में वने जीव स्रंक्षन के बारे में जिसमें वने जीव बयरन डाट liqu 26 उनको कंप्लीट पढ़ेंगे उनके बारे में बात करेंगे सुभांकर जो जिलियर हैं जो सुभांकर नाम दिया गया है वो 33 उनमें उनकी पचरजा करेंगे रिलाश में पढ़ेंगे राश्टिक अन्जरमेशन जो शेतर है उनके बारे में तो उसमें शेक्यूशन आता है तो इसको हम पढ़ते हैं देखो राजस्तान में बने जीव सरंक्षन राजस्तान में जो जो वन्य जीव है वो ब्याने स्विदान संचोदन 1906 के अंतरगत इसको किश में सामिल कर लिया गया था तो समवर्ती सुची में सामिल कर लिया गया था इंपोटेंट है इसमें शेक्यूशन आते हैं कि जो वन्य जीव है वो किस कौन सी जो सुची में आते हैं तो समवर्ती सोची में आते हैं अपने वन्य जीव भारत सरकार द्वारा जो वन्य जीव सरंक्षन अधिनियम है वो लागू कर दिया गया था 1902 में लेकिन राजस्तान सरकार इसको लागू करती है 1903 में एक साल बाद लागू किया गया था 1902 में और राजस्तान में कब लागू किया गया गलता उने सो टेतर में राजस्तान का आसम के सब्सक्रांगे तूर्शिव वह है और दोज़ार शुड़ाद के अनुसार कितने जो ने आखेट निशेची चेतर हैं तो कितने हैँ, राजस्तान में 33 हैं जंतवाले पाँच हैं और मरगवन कितने हैं यह भी राजस्तान का क्या है पर्थम जोलोजिकल पारख है तो यह तीरों चीजी है इसके बारे में important है आपको याद रखनी है सजनगड उदेवपूर में ये दूसरा जेविक पारक है वराजस्तान का दूसरा जेविक क्या ये उद्यान है उदेवपूर सजनगड में स्थीत है जनतवाले देखो जनतवाले 5 है जिनके पार में हम चर्शा करते हैं पर्थम हम पढ़ेंगे जेविक जनतवाले जेविक जनतवाले की स्थापना होती है 1806 में यानि 1806 में होगी तो ये क्या है सबसे पुराना सबसे प्रांचीम तम कौन सा है जेविक जनतवाले उसके बाद में उद्यपूर में स्थापना होती है 1878 में उसके बाद में विकानेर में 1922 में लेकिन ये विकानेर वाला वर्तमान में जनतु आले क्या है बंद है जोदपुर में जनतवाले की स्थापना होती है 1936 में और कोटा की आजादिगी बाद में 1924 में स्थापना होती है राजस्तान का सबसे नमींतम जनतवाले कौन सा है कोटा का सबसे पुराना जनतवाले है अपने जेपुर में 1806 में बाद में उद्यपुर में होती है दो साल बाद में स्थाप पूर और कोटा तो आपको यह आपके डेट याद होगी उन्हें अठारा सो शेतर फिर दो साल बाद में अठातर उसके बाद में 1922 इस इदा फिर 1936 पर एक साल आ जादी के बाद में यह कोटा वाला मरगवन सेवन मरगवन कितने है सेवन है संजेवदान जिला क्या है जेवपूर संजेवदान कहाँ पर है जेवपूर में है असोग विहार जेवपूर में पुसकर मरगवन अजमेर में चितोडगड मरगवन कहाँ पर है चितोडगड में सजनगड मरगवन कौन सा हो इसको दोनों चीजों में आपको एक तो सजनगण मरगवन से और सजनगण जो ऊद्पूर्वाला रखे है राजस्थान का जेविक हुद्यान, नहीं है, याद हो गई, राष्ट युद्यान कि इतने हैं यह 3 राष्ट युद्यान, अब रण थम बो राष्ट युद्यान, र कहाँ पर स्तापना होती है आजाती के बाद 1905 में कब हुई थी इसको राष्टे का दर्जा मिलता है 1908 में स्तापना तो होती है 1905 में लेकिन इसको राष्टे का दर्जा मिला था बहुत बाग परियोजना का चेतर कितना है 202.05 वरे किलोमेटर यह एक बाग परियोजना है इसे बाग परियोजना में 1903 में सामिल कर लिया गया था इसको सकब सामिल कर लिया गया था बाग परियोजना में 1903 में लेकिन इसको राष्टेता का दर्जा कम मिला था 2000-808 में मिला था राजस्थान में बाग परियुजना की सुर्वात किसी होती है राश्टि रण थंबर उध्यान सुमय मादृपूर से ही होती है वह देखो एक वक्ति है जिनका नमा था केला सांक्ला इने के प्रियासों से इसमें जो रण ताइया इन्गार्यज रिटेन टैकर और सांगलाज इंडिया इन्हों ने कितनी बूइल की टैकर रिफ़्क प्रियोजना के सुर सानाम वतनाती जहां थि किलाश ट। इनको बोला जाता है tiger man of India यहां प्रूपोर में ऊपड़र मिलते हैं मंदिता उपा Rei मारOoh ओर मेंουर तीनो को इस में ली तारी का में यहां इसमें कुला इसम एता है रॉप्य लॉत्यार्थ्व परस्जांशते में और मेनल दर मौलए कि नाया और वे Instrutus मंदिर तो यह इंपोर्टेंट है त्री नेतर गणे जी का मंदिर पाई जाता है अब नेश्ट पढ़ेंगे अपना केवला देवी राष्टी उद्यान इस्तापना होती है 1956 में और इसकी स्थापना कब होती है 1905 में यानि एक साल बाद में इसकी हुई थी केवला दे राष् इसको मिलन इस्तापना इसको सुचि में नé 988 मेंं मिलता है इसकी में कवला देवी राष्ट्य उद्यान को कब गोसित किया गया end जासी में एक रहामसरस Everything में सामील किये यहां का मुख्यक्षण के इंदर है इसका क्या है मुख्यकंदर यहां यहां इस पूर्ती झो केवलादुझ राष्टे उध्यान फिपानि क्या पूर्त पूर्त कों गाता है और इसमें पाई जाती ऑचा घास ही पाई जाती जाती है डोक्टर सलीम अली करम अ 7 इंडिया घंड जर्सक्वानि तो केलाद्वी राष्टे किलोमेटर लगबग है राजसान का सबसे छोटा यहां केवलाद्वी राश्टी राश्टे किलोमेटर तीसरा अपना है जो कहा पर इस ती तहा है कोटा जालावाड और चित्वडग़ कोण सा है मुकंद्रा हिल्स राश्टी उद्यान इसका च्छेतरफल कितना है 200 ग्लोमेटर है और इसकी स्तापना होती है 255 में राष्टेता का दर्जा मिला है इसको 2012 में अभी दिया गया है 2012 में बाग प्रियोजना में सामिल किया गया है इसको 9 अप्रेल 2013 में लेकिन इसकी एक खास बात यह है कि इसको राष्टी बाग प्रियोजना में सामिल किया गया है लेकिन इसमें क्या है एक भी बाग नहीं भाग व्रियोजना में सामील कर दिया गया इसका नाम हाड़ूत्य के प्रकर्तिक प्रेमी मुकंद के इसको प्रशन हिल रखा गया इस के पहले ओं गागरोनी तोता भी पहले जाता है जीसे हिंदूों का क्या प्रेसिटा हीन्दु का काशलोषन कोउन और जो घाल नियुकोण क्लिशू पाई जयता है मुकद्राइक शुर्च राषट युद्यान में पाई ज़ाता है जो हिरामन होता है वह इसी लिमकम पाई इसमें बीक रूटीयों कमया 26-26 डेखो 26 में पड़ेंगे इसको मां आपको बताजहती हूं मैं अपके द्वारा देखो है इसको एसितह बनाये गए कि स्टाव डियान गोषित किया गया है जिस्लिए और बाड मेर में राष्ट मेरूद्यान यह जिसका चेतरफल है 1362 किलो मेटर है इसको आप एसे के लिए चुरु कहाने है ताल चापर में चुरु कहाने है अजमेर में अलवर में कौन सा है भरतपुर में बंध बारट अलवर में कौन सा है और ये स्वयमादपुर स्वयमान सिंग अब यह कनक सागर रामगड कौन सा कौन सा है बुंधी में कनक सागर और रामगड विश्विहारी होटा पे हैं जवार सागर है यह देख हुआ आपको जेपूर में कौन सा है नहर गड़ जेपूर में लिखा नहीं था नहर नहर गड़ और शेकेंड अपना कौन सात है प्रुषै जमू वारागड़ यह जैपन्दर गत्या अलवर में है एक तो सरिशका आपको पता है शरिशका है विश्क और दूसरा है सरिश पारन SHRI अभ्यारन जो को अलग कर लग दा मूं सब्सक्राइब में बिंदर बनवारि नहीं को बता दिया दोलपुर में क्या है राम सागर वन विहार और केसर ये तीनों इसमें पाई जाते है करोली में कौन सा है केला देवी कहां पे है करोली में स्थीत है जो अपना वने जीव बैरन है स्वाई मादपुर में स्वाई मान सिंग नान से है बारा में कौन सा है बारा में सा है कुम्बल गड़ है शीरोई में माउंट अबू ने जीवा बैरन है उद्यपूर में तीन है फुलवारी की नाल सजनगड और जैसमंद वन्य जीवा बैरन ये को आहां पाई जाते हैं उद्यपूर में पाई जाते हैं अब देखो इनको पढ़ते हैं राष्ट्य मरूद् अब्यारण प्रजाती भी इसी में पाई जाती है चंदन ननकूप इस्तीत है इसे क्या बोलते हैं चंदन ननकूप को थार का गड़ा थार का गड़ा किसे बोलते हैं चंदन ननकूप में और चंदन ननकूप कहां पाई जाता है राष्ट्य मरूद्यान में गजनेर वन्य जीवा बैरन कहां पे इस्तीत है बिकानेर में इसे बटबड पक्षी भी इसमें कौन सा पक्षी पाई जाता है बटबड पक्षी बहात वाइन पालने लिए परशिद काले हिरं के लिए इसको बोलते हैं काला हिरन वह सोझी ताल चापर में इसमें पाई जाती है और कुर्जा पक्षी की सरनस्तली भी कौन सा ये तालचापर है कुर्जा पक्षी ऐसे आप सभी वाकिफ है कुर्जा पक्षी का है कि सरनस्तली है तालचापर और मोथिया गास मोथिया गास थोड़ी ऐसे ग्रीन डार्क ग्रीन होती है जिस वज़े से इसको क्या बोलते हैं कि हीरन है वो इसको खाते और काली हो जाते हैं यहां के जो रहने वाले लोग हैं इनके बारे में यह बताते हैं लेकिन ऐसा कुछ होता है पता नहीं सेंटिफिक तो नहीं है लेकिन ऐसा बोलते हैं कि मोथिया गास की वज़े से यहां पर क्या पाई जाते हैं काली हीरन पाई जा बाग प्रियोजना में इसको सामिल किया गया 1978 में राजस्तान की एक मातर बाग प्रियोजना है यहां क्या पाई जाते हैं हरे कबूतर वा मोर पाई जाते हैं तो यहां यह पूछा जाता है इनकी विशेशता है तो विशेशता हो में शेक्ष्ण जदा आते हैं कि हरे कबूतर कहां पाई जाते हैं तो सरिश का अलवर में पाई जाते हैं बटबड पक्षी कहां पाई जाते हैं यह बहुत बर पुछा गया इसको आप तो याद ही रटी लेना कि कहां पाई जाता है बिकानेर गजनेर में पाई जाता है सरिशका अब बहरन देखो. सरिशका अब बहरन का अपर ह 2016-11 은 eco by डृष इञेर क दर्जा मिला इसको 2000 बारे में अभी दिया गए. कुलच sitting फंस के तीन वरज के 2.00 m कितने में था तीन में था राजस्तान का क्या हो गया दूसरा जेवी उद्यान है पहला कहां पे जेवपूर में नारगड और ये दूसरा सबसे छोटा पहला कहां पे ये सरिश्का में अनवर चिता माता वन्य जी वह बहुत बर कुछना आता है परताप गड़ चितोडगड मे ये जिता माता वन्य जी वह बहरण कहां पेलाव है ये उडं गिलैρο के लिए परशीद है तो ये क्वेशन बहुत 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 बर पुछा जाता है सिता मात में पाई जाती है वहती है करौपण ब्रसके में और रह से इस एले जबेः संसे हुआ मनादी इसे निकलती है चीतलों की मर्त भूमी अचिपने जाखें पर चाहिए परस्थीत है यह आप समझ जाएंगे जंगली मुर्गों के लिए परसिद इंप्रोटेंट है बहुत बर पुछावा कुछन है जंगली मुर्गों मुर्गे इसके मांट अबू में कारा नामा गास पाई जाती है इसी समझ देखो सबसे लंबी गास को दूसरा इस इसके मातर वनस्थपति बोलते है इसको आबू यह आसकते हुछ है ंजामे कुम्बल गडवने जियुव बैरण सबसे बड़ी बेडिया परजनन इस्तली भी यहीं है एतियासिक इस्तल के रूप में अपना कुम्बलगड वने जीव बैरन में उदे उदे सिंखा लाल परण भी होता है परताब का जनम हुआ दूसरा वा उदे सिंखा लाल परण हुआ तीसरा वा राणा कुम्बा की मर्थ्यू फुलवारी की नाल इंपोर्टेंट है कहां पर है उदेवपूर में यहां मांची वाकल नामक सुरंग बनी वी है आती मांची वाकल क्या एक सुरंग है राज़तान की दूसरी यह लंबी सुरंग होई निकलती है जो फुलवारी की नाल है उसी से निकलती है सो मांची और वाकल ने दिया तो इन नदियों का नाम दे क्यूशन पूचा जाता है कि ये किसे समंदित है तो ये पुलवारी की नाल से समंदित है मारणा परताब की इसे क्या बोला जाता है करम मोमी भी बोला जाता है मारणा परताब की करम मोमी कोंची है पुलवारी की नाल मिला सिरगट वने जीव अभैरन में जो कहा हिस तीतता है सापों के इस्तली परवन नदी इसी से क्या है गुज़रती है अब हम पढ़ेँ वर्तमान में परतेक जिलों के जो बन्ने जिव सुबांकर दिया गए है तो बासवाड़ा को क्या नाम दिया गए है जल पिपी चितोड़गट को दिया गए है गोसिया कोटा को दिया है उदिबिलाव परताबगट को दिया है उडन गिलेरी बिलवड़ा को मोड जनवाड को गागरूनी तोत्ता बारा को दिया मगर स्वेमादपुर को दिया बाग करूली को दिया गडिया दोलपुर को दिया पचीरा और भरतपुर को दिया साइबरेन सारस अलवर को दिया सामबर जेवपुर को दिया चितल सिकर को दि काला तीतर और उसके बाद में चूरू चूरू को दिया है कर्षण मरग अनमानगड को दिया है चोटा किलकिला क्या ना मैं देखो चोटा किलकिला दिया है अनमानगड को श्री गंगानगर को दिया है चिंकारा और भिकानेर को दिया है बटतीतर जसल मेर को दिया है गोड़ावन बाड़ मेर को दिया है लोमडी जालोर को दिया है भालो शिरोय को दिया है जंगली मुर्गे उदेपुर को दिया है कबर बज्जु डुंगपुर को दिया है जाजिल अजमेर को दिया खरमोर, नागोर को दिया राजहंस, जोदबुर को दिया कुर्जा, पाली को दिया तेंदुआ, रासमन को दिया भेडिया, टॉंग को दिया हंस, बुंदी को दिया सुर्खाव, और दोसा को दिया है, क्या दिया है, खरगोश, यह आपने क्या थे, सुबांक पूचा जाता है इंपोर्टेंट है इनको भी आपको पढ़ना चीए राजस्तान में कुल कितने हैं दस रिजर्वेशन रिजर्वर चेतर है जिसमें से देखो नाम दिया हो है इनकी स्थापना कब हुई है और इनका जिला दिया हुए ठीक है बिसलपूर बिसलपूर कंजर्वेशन रिजरवस्षा दोंकी नाइता है इसका जिला जॉडवीड है इसका चॉलत इहां सुंदा माता can bring l जोерм चिटर्वेशनु में इसका इस्तापना होता है दो जार आठ में जिला कौन सा है जालो गुड़ा विश्णोई गुड़ा विश्णोई की स्थापना होती है दो जार ग्यारा में जिला अपना जोदबूर साकंबरी है साकंबरी की स्थापना होती है दो जार बारा में इसका जिला आता है कौन सा सीकर गांगे लाव गांगे गंच उमेद गंच की स्थापना होती है 2012 में जिला कॉन साहता है कोटा जवाई बांध यह दोजार तेरा है तो दोजार तेरा में स्थापना होती है पाली में अब इसमें याद रखने आपको यह है कि गुद्धा विश्णोई जो जोद्बुर में है वह 211 में बाकी 2012 में और जोड़ बिड़ सुन्दा मादा जोड़ बिड़ सुन्दा माता जोड़ बिड़ किसमें 2008 में विकाने रोल जालोर 2011 में एक यह गुड़ा विश्णोई और 2013 में भी यह जवाईबान पाली तो वन्य जीव सप्ता मनाते हैं मरंने जीव सब्साइब यह जाता हैं कि मनता सब्सक्राइब कर नाम दिया गया है इसमें नाम आक को याद रखना है इसमें वह इत्wyुम्त बारे चे वह यह ए इंपूर्टेंट फै कुंसे चीज पाए जाती है उड़न गिलेर किस में पाए जाती है इसके बार में जैसे इस दो समय्दित बाते हैं उन से आपके पूछ जाते हैं तो आपको याद रखने हो योगी यह बाते हैं महत्वण महत्वण तो यह राजस्तान में अपना क्यों से था वन्य जी आप एर